Maa Raj Rajeshwari को गढ़वाल राजाओं की कुलदेवी माना जाता है। टिहरी के जलेड में स्थित RajRajeshwari के धाम में श्रद्धालुओं की गहरी आस्था है। चलिए आज आपको दर्शन करवाते हैं मां RajRajeshwari के धाम के।
माँ RajRajeshwari का जो ये सिद्धपीठ है, यहाँ पर ये करीबन 500 साल पुराना है और 1100 वर्ष पहले करीबन जो श्रीनगर में जो टिहरी के जो राजा हुआ करते थे, वो राजा जब टिहरी श्रीनगर में राज्य करते थे तो दो संत, कोई दो संत वहाँ पर आए थे और उन्हें किसी कारणवश, क्योंकि उनके पास कुछ तांत्रिक शक्तियाँ थी, तो उन्हें टिहरी के जो राजा थे उन्होंने श्रीनगर में उन दोनों को, क्योंकि टिहरी के जो राजा हैं उनकी इष्ट है माँ RajRajeshwari नाम से जिनको जाना जाता है, तो उन्हें राजा ने ये कार्य सौंपा कि आप यहाँ पर रहकर, क्योंकि वो मिथिला से आए थे, जो कि मुझे लगता है बिहार या उसके आसपास का क्षेत्र है मिथिला, वहाँ से वो आए थे। उनको राजा के द्वारा यहाँ पर माँ भगवती का पूजन करने के लिए कहा गया कि आप जीवन पर्यंत यहाँ पर पूजन करें, इसके लिए हम आपको जो भी बदले में जो भी दक्षिणा इत्यादि भरण पोषण हम आपका करेंगे। तो तब से लेकर के सज्जनों 1100 साल से लेकर के अब तक पूरे uttarakhand के अंदर माँ भगवती का जो पूजन करते हैं उनियाल जाति, जो काश्यप गोत्र और भारद्वाज गोत्र अलग अलग दो गोत्रों के हैं। और तब से लेकर के तब देवलगढ़ जो श्रीनगर के पास है, वहाँ से माँ भगवती को ज्योति के रूप में, श्रीयंत्र के रूप में इस ये जो जलेट नामक जो स्थान है यहाँ पर उस श्रीयंत्र को स्थापित किया गया करीबन।
तो यहाँ पर श्रीयंत्र की पूजा की जाती है।
जी जी सर।
तो आपने देखा माँ RajRajeshwari के दरबार में जो भी आता है, और जैसा कि आचार्य जी ने कहा कि एक तरह से त्वरित उसको फल मिलते हैं, और यही, यही भक्त लोग दूर दराज से आते हैं इसी मन, मंगल कामना के साथ। और devbhoomi Dialogue की भी यही कोशिश है कि अगर इस धाम तक, इस पावन धाम तक आप नहीं पहुंच पाए हैं तो devbhoomi Dialogue के माध्यम से आप माँ RajRajeshwari के इस सिद्धपीठ के दर्शन कर सकते हैं।